नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel में। मैं हूं Ankit Kumar Sahu rajveer. दोस्तों, जैसा कि हम pgt का जो पूरा सिलेबस एक कवर कर रहे हैं, तो उस सिलेबस को कवरिंग में मैंने तो पूरे राइटर्स पूरे कर दिए और उसके बाद मैंने कुछ लिटरेरी टर्म्स दे दिए आपको। और आज मैं जो बात करने जा रहा हूँ वो मूवमेंट्स पर बात करने जा रहा हूँ, यानी हिस्ट्री ऑफ English literature जो क्वेश्चंस बनते हैं उसके बारे में मैं दोस्तों बात करने जा रहा हूँ। दोस्तों, आपके जो रिस्पॉन्स मिलते हैं मुझे बेहद खुशी होती है। आपके जो कमेंट्स मिलते हैं, कोई कहता है मैंने आपका एड नहीं पॉज किया जिससे कि आपको बेनिफिट अच्छा मिले, मतलब लोगों का कहना है कि मैं उनके लिए कर रहा हूँ। कुछ लोगों का कहना है सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, कुछ लोग कहते हैं आपकी वॉइस बहुत अच्छी है। दोस्तों, ये मेरी वॉइस नहीं है या कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ एक आपका नज़रिया है जो आप समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, बात करते हैं हम अपने आज के टॉपिक पर। दोस्तों, इतिहास यूं ही नहीं बनते, इतिहास बनने में सदियां लगती हैं। और ये English literature का साहित्य का जो भी इतिहास है, ये कोई बहुत पुराना नहीं है कि बहुत लंबा हो, बहुत पुराना हो दोस्तों। और इतिहास अपने आप में ही कुछ बयां करता है। वो इतिहास हमारे भारत का रहा हो, वो इतिहास किसी विदेश का रहा हो या किसी भी देश का इतिहास रहा हो, वो राजाओं की कहानियाँ रही हों या फिर उन हमलावरों की कहानियाँ जिन लोगों ने कहीं की सभ्यता, वहाँ की संस्कृति नष्ट करने की बात की हो। दोस्तों, कुछ ऐसी ही कहानी के साथ शुरू होता है आपके English literature का सफ़र। दोस्तों, 1453, उसके पहले की घटनाएं आपके लिए मैं नहीं मानता कि बहुत महत्वपूर्ण होती हैं, लेकिन जिस टॉपिक पर हम बात करने जा रहे हैं दोस्तों, कि इतिहास की हम बात करने जा रहे हैं, तो जो 1453 की दोस्तों घटना है वो ये है कि आक्रमण हुआ, एक बहुत बड़ा हमला हुआ कुस्तुनतुनिया पर, जिसे हम कॉन्स्टेंटिनोपल नाम से जानते हैं दोस्तों। वहां पर हमला हुआ और हमला होने के बाद दोस्तों जो कुस्तुनतुनिया शहर है यानी कॉन्स्टेंटिनोपल है, जो वो सेंटर था आर्ट और कल्चर का दोस्तों, वहां पर बहुत सारे विद्वान रहते थे। तो उस हमले का असर ये पड़ा कि वहां के लोग कहीं अपनी जान बचाकर भागने लगे और अपने साथ लेकर के चले अपना जो भी उन्होंने संजोया था, जो भी उन्होंने ज्ञान अर्जित किया था, जो भी उनके पास मैन्युस्क्रिप्ट्स थी, जो भी उन्होंने लिखा था, ताम्रपत्र, भोजपत्र, वो लेकर के चारों तरफ भागे। और इस तरह से आपके इटली से चल करके इंग्लैंड तक का सफ़र तय हुआ, एक ज्ञान का रेनेसा जिसे हम कहते हैं पुनर्जागरण काल का। दोस्तों, ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं दोस्तों कि कहानी कोई भी हो, इतिहास कोई भी हो, उसमें कहीं ना कहीं कुछ बलिदान शामिल होता है, तो कहीं ना कहीं उसमें कुछ ऐसी चीज़ें शामिल होती हैं जो आपके राइज करने का कारण बनती हैं। दोस्तों रेनेसा जब इंग्लैंड में आया तो उस वक्त मिडवल एजेस का बहुत बड़ा बोलबाला था, और बोलबाला ये था कि उस समय पर चर्च का महत्व लोगों के पास ज़्यादा था। दोस्तों ये तो रही बात हमारे इतिहास की। दोस्तों इतिहास को बहुत भागों में डिवाइड किया गया। अगर मेरे पास वक्त रहा और आपके पास वक्त रहा तो हम ज़रूर पढ़ेंगे रेनेसा से लगा करके मॉडर्न एज तक का सफ़र। लेकिन दोस्तों बस एक मैं छोटी सी भूमिका के बाद आज की ये बातें यहीं ख़त्म करके बढ़ जाता हूँ कुछ एग्जाम पॉइंट्स पर जो आपके इंग्लिश साहित्य के इतिहास से बनते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज का ये सफ़र। दोस्तों जहाँ तक ये मैं मूवमेंट्स की बात करता हूँ, कौन से क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे आप यहाँ पर फोकस करें। और मैंने जैसे कि आपसे कहा कि इतिहास की बातें तो दोस्तों हम बाद में कर ही सकते हैं, क्योंकि इतिहास अपने आप में ही एक कोई ना कोई कहानी होती है दोस्तों। और इस कहानी को सुनाने के लिए मैं भी बहुत आतुर हूँ कि आप सुने और मैं सुनाऊँ। दोस्तों शुरू करते हैं हम मूवमेंट्स की ये बात। जो दोस्तों डिक्शनरी है, डिक्शनरी ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज जो पहली आई थी वो आई थी 1765 में। 1765 में जो जॉनसन साहब थे उन्होंने, सैमुअल जॉनसन जो थे दोस्तों, तो उन्होंने डिक्शनरी लिखी और ये डिक्शनरी इंग्लिश लैंग्वेज की दोस्तों पहली डिक्शनरी थी जिसमें इंग्लिश के शब्दों का दोस्तों संग्रह किया गया। और इसकी सबसे महत्वपूर्ण बात आपको डेट याद रखनी है कि 1755 में डिक्शनरी पहली बार सैमुअल जॉनसन साहब ने लिखी थी। दोस्तों अगला जो पॉइंट है हमारा वो है आर्स पोएटिका। दोस्तों जो ये आर्स पोएटिका की हम बात कर रहे हैं, ये आर्स पोएटिका जो है ना एक्चुअली में आर्ट ऑफ पोएट्री नाम की दोस्तों ये पोएम है होरेस की। होरेस एक आपके एंशिएंट पोएट हैं जिन्होंने 19 बीसी में, लगभग 19 बीसी में दोस्तों उन्होंने एक पोएम लिखी जिसका नाम है आर्ट ऑफ पोएट्री। इसका ओरिजिनल जो टाइटल था वो आर्स पोएटिका है दोस्तों। और ये एक पोएम है, मैंने आपको जैसे कि बताया, और इस पोएम में बात किया है उन्होंने, होरेस साहब ने, on the art of writing poetry and drama. उन्होंने राइटिंग की बात की है कि पोएट्री और ड्रामा की राइटिंग के बारे में दोस्तों उन्होंने इस बुक में बात किया है। ये क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है, इसलिए मैं थोड़ा और हाईलाइट करता हूं दोस्तों कि आर्स पोएटिका होरेस की लिखी हुई एक पोएम है और इस पोएम में उन्होंने बात की है ड्रामा और आर्ट को कैसे उसको लिखा जाना चाहिए, इस संबंध में दोस्तों उन्होंने बात की है। अगला पॉइंट है हमारा डॉक्टर जॉनसन पर फिर से एक पॉइंट है दोस्तों। जो डॉक्टर जॉनसन थे, ये डॉक्टर जॉनसन जिन्होंने अपनी डिक्शनरी पब्लिश कराई थी और उस डिक्शनरी में जो वर्ड्स का उन्होंने कलेक्शन किया था। तो ये डॉक्टर जॉनसन थे क्या एक्चुअली में दोस्तों? ये एक एडिटर थे, लेक्सिकोग्राफर थे, एक पोएट थे दोस्तों, एक एशिस्ट थे और लिटरेरी क्रिटिक थे, और इसके साथ साथ दोस्तों ये बायोग्राफर थे। यानी कि जो डॉक्टर जॉनसन का रोल है दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है इंग्लिश में। इसीलिए डिक्शनरी को दोस्तों इनकी याद रखना और इनके कार्यों को याद रखना बहुत महत्वपूर्ण बन जाता है। दोस्तों जो डॉक्टर जॉनसन है उन्होंने preface to the English dictionary भी लिखा, प्रीफेस टू शेक्सपियर लिखा, लाइफ्स ऑफ इंग्लिश पोएट। दोस्तों लाइफ्स ऑफ इंग्लिश पोएट जब उन्होंने लिखा तो वो दोस्तों बन गए बायोग्राफर, और जब उन्होंने प्रीफेस टू शेक्सपियर लिखा तब वो बन गए दोस्तों एक लिटरेरी क्रिटिक। और इसके पहले उन्होंने प्रीफेस टू इंग्लिश डिक्शनरी जो उन्होंने लिखा था तो एक उन्होंने एडिटर के रूप में कह सकते हैं आप उन्हें, या एक मतलब एक लेक्सिकोग्राफर के रूप में दोस्तों उन्होंने कार्य किया ये। चलिए दोस्तों आगे हम चलते हैं, यूटोपिया की बात कर लेते हैं दोस्तों। जब हम इतिहास की बात करते हैं और इतिहास में कुछ ऐसे चैप्टर्स होते हैं, कुछ ऐसे अध्याय होते हैं जिनको हम कभी भूल नहीं सकते। और टॉमस मुरे की जो ये वर्क है, टॉमस मुरे का यूटोपिया एक बहुत ही महत्वपूर्ण वर्क है दोस्तों, जिसमें न्यू वर्ल्ड यूटोपिया एक आइडियल स्टेट की बात करते हैं दोस्तों ये टॉमस मुरे आपके। और इन्होंने जो यूटोपिया लिखी थी दोस्तों, पहली जब यूटोपिया लिखी थी तो लैटिन भाषा में थी, और लैटिन भाषा में दोस्तों 1516 में ये लिखी गई थी, लेकिन इसको इंग्लिश भाषा में अनुवादित किया गया यूटोपिया को दोस्तों। और जब इंग्लिश भाषा में अनुवादित किया तो वो ईयर था 1551। दोस्तों क्वेश्चन कैसे बनता है कि यूटोपिया जो लिखी गई थी ओरिजिनल लैंग्वेज क्या थी, तो आप बताएंगे दोस्तों कि वो लैटिन थी और 1516 में आई थी दोस्तों। और जब इंग्लिश में ये कन्वर्ट की गई तो इंग्लिश में कन्वर्ट करने का जो दोस्तों टाइम है वो है 1551, इंग्लिश में इसको कन्वर्ट किया गया। और इन्होंने दोस्तों जो सेटिंग है दोस्तों इसमें जो मिलती है, जिस वर्ड की बात किया है दोस्तों इन्होंने, जिसका जिक्र किया है उसका नाम है न्यू वर्ल्ड। अगले दोस्तों पॉइंट्स पर हम अब आ जाते हैं। गुटनबर्ग, आपके गुटनबर्ग का अगर आपने नाम सुना होगा तो गुटनबर्ग ने दोस्तों प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना की थी, और प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना करके उन्होंने दोस्तों बाइबल को जो है पब्लिश किया। और इस बाइबल को जो उन्होंने पब्लिश किया था जिसमें 42 लाइन बाइबल जिसे नाम से जाना जाता है, इस बाइबल को दोस्तों 42 लाइन बाइबल के नाम से जाना जाता है। और ये बाइबल जो है 1454 से 56 के बीच में ये पब्लिश की गई थी गुटनबर्ग पब्लिकेशन के द्वारा, गुटनबर्ग बाइबल के नाम से इसे हम दोस्तों जानते हैं। अगला पॉइंट जो है हमारे साथ है वो है दोस्तों किंग जेम्स बाइबल का।
दोस्तों अगर इतिहास की बात आए और बाइबल की चर्चा ना करें, क्योंकि रेनेसा का जो आगमन ही था दोस्तों, वो रिफॉर्मेशन और रेनेसा, एक्चुअली में रेनेसा का मतलब ही था पुनर्जागरण। क्यों? क्योंकि लोग सोए तो नहीं थे। पुनर्जागरण जिसे हम बोलते हैं दोस्तों, वो सो नहीं गए थे लोग। एक्चुअली में जो डार्क एजेस थी और जो मिडवल एजेस थी, वहाँ पर चर्च का इतना बोलबाला था कि लोग खुद को सेलिब्रेट नहीं कर सकते, लोग खुद की खुशियाँ नहीं मना सकते। अगर कुछ वो ऐसा करते हैं तो पोप का कुछ और कहना था, किसी का कुछ और कहना था। इन सारी बाधाएं थी बहुत सारी, और इन बाधाओं से जब दोस्तों छुटकारा मिला लोगों का, तो लोगों ने ह्यूमन बॉडी को, ह्यूमन नेचर को और एक्सप्लोरेशन पर बहुत ज़्यादा जोर दिया। वो रेनेसा का आगमन था दोस्तों। किंग जेम्स जो थे दोस्तों, तो ये 1603 में जब ये सिंहासन पर बैठे दोस्तों, एलिजाबेथन एज जैसे ही आपका खत्म हुआ, जैकोबियन एज आ गया, और जैकोबियन एज के जो किंग थे वो थे किंग जेम्स। और किंग जेम्स ने दोस्तों 1611 में बाइबल पब्लिश की। 1611 में दोस्तों किंग जेम्स ने बाइबल को पब्लिश किया था। और दोस्तों ये क्वेश्चन बन जाता है, कई बार बनता है कि जो ऑथराइज्ड वर्जन ऑफ बाइबल कब आया, तो इसी को हम दोस्तों जो किंग जेम्स की बाइबल है इसी को हम दोस्तों ऑथराइज्ड वर्जन ऑफ बाइबल जानते हैं, और ये 1611 में आया था। दोस्तों जो ये बाइबल है इसके कई नाम हैं, यहाँ पर मैंने आपको मेंशन किया हुआ है किंग जेम्स बाइबल या ऑथराइज्ड वर्जन ऑफ बाइबल, दोनों नाम से दोस्तों इसे जाना जाता है। इसमें जो दोस्तों बात है तो एक्चुअली में इस बाइबल में क्या है ये भी जान लेते हैं। ये एक इंग्लिश ट्रांसलेशन था दोस्तों बाइबल का। ये अथराइज वर्जन ऑफ जो बाइबल है ये दोस्तों इंग्लिश ट्रांसलेशन था। और सबसे बड़ी बात इसमें ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट दोनों लिखे गए थे। ओल्ड टेस्टामेंट की 39 बुक और न्यू टेस्टामेंट की 27 बुक्स थी दोस्तों। यानी कि जो किंग जेम्स की बाइबल है 1611 में पब्लिश हुई, इसे रिपीट करते हैं हम, इसे ऑथराइज्ड वर्जन ऑफ बाइबल के नाम से भी जाना जाता है, और ये इंग्लिश का ट्रांसलेशन था। और इसमें दोस्तों उन्होंने बात किया है ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट। जो बाइबल है आपकी दोस्तों वो दो भागों में विभाजित है, जिस ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट। ओल्ड टेस्टामेंट में 39 बुक हैं और न्यू टेस्टामेंट में 27 बुक्स हैं। यही था authorised version of Bible by King James. दोस्तों अगले पॉइंट पर हम आ जाते हैं, ये है आपकी विक्टोरियन एज से। दोस्तों आप देख रहे होंगे कि मैंने बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस में जंबलिंग की हुई है, यानी कि मैं यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ, कभी मैं विक्टोरियन एज की बात कर रहा हूँ, कभी रोमांटिक एज की, तो कभी रेनेसा की। दोस्तों कुल मिलाकर के जो क्वेश्चंस मैंने कलेक्ट किए हैं ये कंबाइंड क्वेश्चंस कलेक्ट किए हैं, ताकि जो भी आपके हिस्ट्री से पूछे जाते हैं उनको मैंने कवर करने की कोशिश की है। तो जैसे जो क्वेश्चन मिला मैंने उसको वैसे ही पुटअप कर लिया। दोस्तों जो विक्टोरियन एरा है वो 1837 से 1901 तक माना जाता है विक्टोरियन एज। विक्टोरियन एज का जो नाम पड़ा था दोस्तों, तो ये क्वीन विक्टोरिया जो थी, महारानी विक्टोरिया, उस समय वहां की रानी बनी थी 1837 में। दोस्तों उन्होंने थ्रोन वहां का वहाँ के थ्रोन पर बैठी। और दोस्तों जो विक्टोरियन एज थी ये क्लैश था बिटवीन फेथ एंड रीजन। जैसे कि आपके अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन है दोस्तों, तो वो हमेशा ही एक्चुअली में वो विक्टोरियन कंप्रोमाइज़ ना करके लॉस ऑफ फेथ पर, हमेशा लॉस ऑफ फेथ पर वो रोते हैं, अपने वर्क्स में इन सारी चीज़ों को दिखाने की कोशिश करते हैं। दूसरे साइड मैथ्यू अर्नोल्ड कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं साइंस और रिलीजन के बीच में, क्योंकि ये विक्टोरियन एज जो था तो दोस्तों ये कॉलोनाइजेशन का एक बेहतरीन पीरियड था। उस दौरान महारानी विक्टोरिया ने कॉलोनाइज किया, बहुत सारी कंट्रीज पर राज्य किया, यहाँ की इवन तक कि आपके भारत तक में। और ये जो बहुत सारे जो साइंटिफिक डेवलपमेंट हुए, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, ये सब दोस्तों विक्टोरियन एरा में ही आया। और तभी जो है clash between faith and reason हो गया, क्योंकि डार्विन जैसे महान वैज्ञानिकों ने ओरिजिन ऑफ स्पीसीज जैसी बुक लिखी और वहाँ पर एक विश्वास तोड़ दिया, क्योंकि बहुत एक लंबे अरसे से ये माना जाता रहा है कि man is made by God, लेकिन जो डार्विन की थियरी आई तो उन्होंने कहा man is the result of gradual evolution, क्रमिक विकास का परिणाम है मानव। और जो विक्टोरियन फेथ था और जो ईश्वर के प्रति फेथ था दोस्तों वो टूट गया। इसीलिए इसे कहा जाता है clash between faith and reason, peace and prosperity, national self confidence. जो ये कॉलोनाइजेशन बढ़ा, पीस एंड प्रॉस्पर्टी का ये टाइम था दोस्तों, clash between faith and reason यानी साइंस और रिलीजन के बीच में जो एक क्लैश था उस चीज़ को विक्टोरियन एरा में देखा जा सकता है। दोस्तों अगला जो पॉइंट है उसको देखें आप, बहुत महत्वपूर्ण है, ये है बायोग्राफिया लिटरेरिया से। दोस्तों जो बायोग्राफिया लिटरेरिया वर्क है ये ST Coleridge का है, सैमुअल टेलर कॉलरिज ने लिखा है बायोग्राफिया लिटरेरिया। और दोस्तों ये पब्लिश हुआ था 1817 में। ये पब्लिश होने के बाद इसमें कुछ बातें आई थी दोस्तों, उनका हमें जिक्र करना जरूरी है। ये तो हम जान गए कि ये कॉलरिज की बुक थी बायोग्राफिया लिटरेरिया, लेकिन ये जानना जरूरी है हमारा इस वक्त कि एक्चुअली में बायोग्राफिया लिटरेरिया में था क्या। दोस्तों बायोग्राफिया लिटरेरिया के रिव्यू को एक बार रिव्यू किया गया बायोग्राफिया लिटरेरिया को, और इसको रिव्यू किया दोस्तों फ्रांसिस जेफरी ने। जब फ्रांसिस जेफरी ने रिव्यू किया दोस्तों तो उन्होंने एक टर्म दिया इस बायोग्राफिया लिटरेरिया को पढ़ करके, लेक स्कूल ऑफ पोएट्स। दोस्तों जो लेक स्कूल ऑफ पोएट्स है बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये पूछा जाता है कि लेक स्कूल ऑफ पोएट्स में कौन कौन लोग थे। दोस्तों लेक स्कूल ऑफ पोएट ही ऐसा नाम क्यों पड़ा, क्योंकि देखिए ये बात ये थी कि वर्ड्सवर्थ जो थे वो लेक डिस्ट्रिक्ट के निवासी थे, और लेक डिस्ट्रिक्ट में जब वो रहते थे दोस्तों तो वहाँ पर नेचुरल ब्यूटी, सीनरीज, लेक या माउंटेन्स और नेचर का जो मतलब एक जंगल, झाड़ियाँ, झरने, इस कैटारेक्ट्स वगैरह सारी चीज़ें हैं दोस्तों। और लेक डिस्ट्रिक्ट दोस्तों इंग्लैंड का बहुत एक खूबसूरत डिस्ट्रिक्ट है। वहाँ पर जब ये वर्ड्सवर्थ रहते थे और वहीं पर इन्होंने पोएट्री लिखी दोस्तों। तो वर्ड्सवर्थ सदे और रॉबर्ट सदे हैं जो, और ST Coleridge. दोस्तों फिर से एक बार मैं पॉइंट नोट करवाऊंगा आपको। Wordsworth, William Wordsworth, Robert Southey और कॉलरिज, इन तीनों को लेक स्कूल ऑफ पोएट के नाम से दोस्तों जाना जाता है, क्योंकि तीनों लेक डिस्ट्रिक्ट में निवास करते थे और वहीं पर इन्होंने कंपोजिशंस अपनी पोएट्रीज का दिया। और ये टर्म जो दिया गया था फ्रांसिस जेफरी के द्वारा दिया गया था, किसके आधार पर? बायोग्राफिया लिटरेरिया के रिव्यू के आधार पर। 1817 में बायोग्राफिया लिटरेरिया आई थी, जिसको लिखा था बायोग्राफिया लिटरेरिया को सैमुअल टेलर कॉलरिज ने। दोस्तों अगले पॉइंट्स पर हम आ जाते हैं। अगला जो हमारा पॉइंट है वो है रेप ऑफ the lock से। दोस्तों रेप ऑफ the lock जो है ये अलेक्जेंडर पोप का बेहतरीन वर्क है और इस वर्क में दोस्तों उन्होंने रेप ऑफ the lock में जो एपिक क्वालिटीज होती हैं, एपिक जो होता है एक लॉन्ग नरेटिव पोएम और उसमें ग्रांड स्टाइल, ग्रैंडियोर सब्जेक्ट, सब कुछ ग्रांड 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 रहता है, बिग जो भी रहेगा, जैसे कि मेटाफर भी, सिमिली भी यूज की जाएगी तो वो छोटा मोटा नहीं होगा, वो बड़ा एक कंपैरिजन होता है इपिक दोस्तों। तो इपिकल पोएम को इन्होंने इमिटेट करने की कोशिश की, इसीलिए इसे मतलब मॉक इपिक कहा जाता है। रेप ऑफ the lock एक मॉक इपिक है जो 1712 में दोस्तों पहली बार पब्लिश हुआ। 1712 में रेप ऑफ the lock आया और इसके जब 1712 में पब्लिश हुआ था तो ये दो कैंटोज में था, जिसमें से 334 यानी 334 लाइंस थी। पहली बार ये आया था रेप ऑफ the lock 1712 में, 1712 में। और दूसरी बार दोस्तों rape of the lock publish हुआ था 1714 में, जिसमें से 5 कैंटोज हुए और इसमें 794 लाइंस कंप्लीटली हो गई। दोस्तों मैंने आपको बताया ही अलेक्जेंडर पोप का लिखा हुआ ये बेहतरीन वर्क है, मॉक हीरोइक के रूप में जाना जाता है। दोस्तों इसमें उन्होंने एराबेला फर्मर, एक उनके मतलब रियल लाइफ का एक करेक्टर है एराबेला फर्मर, उन पर इन्होंने रेप ऑफ the lock लिखा हुआ है। और दोस्तों जो एराबेला फर्मर हैं उनको बेलिंडा के रूप में दोस्तों इसमें दिखाया गया है। इसकी बहुत एक फेमस लाइन है, Belinda smile and all the world was gay, जो हाइपरबोल को आपको सिंबलाइज करता है, हाइपरबोल जो आपका फिगर ऑफ स्पीच होता है। दोस्तों अगले हम पॉइंट्स पर आ जाते हैं। दोस्तों बाइबल का जिक्र मैंने आपसे पहले भी कहा है कि अगर हम बात करें हिस्ट्री ऑफ English literature की तो ऐसा कैसे हो सकता है दोस्तों कि हम बाइबल का जिक्र ना करें। दोस्तों जो बाइबल की बात आती है तो बाइबल को दोस्तों एक्चुअली में बहुत सारे लोगों ने लिखने की, ट्रांसलेट करने की कोशिश की। जो पहली कोशिश थी तो जॉन वाइक्लिफ के द्वारा हुई 1380 में दोस्तों, ये हैंड रिटन बाइबल के रूप में थी। दोस्तों 1380 में जॉन वाइक्लिफ ने जो है हैंड रिटन बाइबल को पब्लिश करने की कोशिश की। उसके बाद दोस्तों बाइबल का जो दूसरा रूप आया था वो आया था गुटनबर्ग प्रेस से, जिसे मैंने जिसके बारे में आपको अभी बात की थी कि 42 लाइन जिसे बाइबल के नाम से जाना जाता है, ये 1450 में दोस्तों आई और ये लैटिन में दोस्तों प्रिंटेड थी। ये दूसरा पार्ट था बाइबल का। तीसरा जो पार्ट आया दोस्तों, यानी कि तीसरा जो प्रयत्न किया गया था, तो ये प्रिंटेड थी दोस्तों टिंडेल, विलियम टिंडेल के द्वारा जो है ये कोशिश की गई दोस्तों, और ये प्रिंटेड फॉर्म में थी, फर्स्ट प्रिंटेड फॉर्म था जिसमें न्यू टेस्टामेंट था दोस्तों। और अगला जो दोस्तों बाइबल का जो एक और रूप आया, जो आया 1535 में माइल्स कावर्डेल्स का, इसे कंप्लीट बाइबल के रूप में दोस्तों जाना जाता है। जो माइल्स कावर्डेल्स जो थे दोस्तों, उन्होंने कंप्लीट बाइबल को 1535 में लोगों के सामने प्रस्तुत किया। क्योंकि दोस्तों जो बाइबल थी ना, जिसे वाइक्लिफ ने लिखा या कोई और भी जो भी बाइबल को लिखने की कोशिश करता था, क्योंकि ये दोस्तों हिब्रू भाषा में थी और हिब्रू सब लोग नहीं पढ़ सकते थे, प्रॉब्लम ये थी। और पोप और वहाँ के जो ये मतलब चर्च की अथॉरिटीज़ थी वो नहीं चाहती थी कि सामान्य लोग पढ़ें। अगर सामान्य लोग पढ़ लेंगे तो सामान्य लोग सारी बातों को जानने लगेंगे, जिससे उनका सम्मान, उनकी मर्यादा और उनका जो एक लोगों को एक मूर्ख बनाने का जो कार्य है वो खत्म हो जाएगा। इसीलिए पोप का और जो अथॉरिटी का, चर्च अथॉरिटी का कहना था कि बाइबल को कोई भी ट्रांसलेट नहीं करेगा। लेकिन दोस्तों कई सारे लोगों ने कोशिश की, इवन जिन लोगों ने कोशिश की उनको जला भी दिया गया, जिंदा चौराहों पर जला दिया गया, लेकिन फिर भी ट्रांसलेट की गई बाइबल दोस्तों। दोस्तों हम अगले पॉइंट्स पर आ जाते हैं, बात कर लेते हैं ओरिजिन ऑफ the species की। अभी ही मैंने चर्चा की विक्टोरियन एज में। दोस्तों जो ओरिजिन ऑफ the species है ये चार्ल्स डार्विन का बहुत ही बेहतरीन वर्क है, जिसको 1859 में उन्होंने पब्लिश किया। ये डार्विन का वर्क है और इसमें उन्होंने बात किया था दोस्तों धर्म को जो चैलेंज है और ईश्वर को जो चैलेंज है वो यहीं से मिला। उन्होंने कहा कि man is not made by God, man is the result of gradual evolution. क्रमिक विकास का धीरे धीरे करके हम बढ़ते हैं दोस्तों। इस बात को डार्विन ने विक्टोरियन एज में लोगों के सामने लाने की कोशिश की। यहीं से पैदा हो गया दोस्तों लोगों के बीच में एक भ्रम की क्या ईश्वर है या नहीं है। इन सारी बातों को चैलेंज मिला दोस्तों। अगला जो पॉइंट है वो है हमारा ट्रेजेडी से संबंधित दोस्तों। ये है tragedy of Ferrex and Porrex, जो एक ट्रेजेडी है जिसका नाम है फेरेक्स एंड पोरेक्स दोस्तों। ये जो ट्रेजेडी है ना, तो ये नॉर्टन और सैकविल के द्वारा दोस्तों लिखी गई थी, नॉर्टन और सैकविल के द्वारा ये लिखी गई। और इसका जो ओरिजिनल टाइटल है गारबोडक गारबोडक के नाम से जाना जाता है। दोस्तों जो गारबोडक या फेरेक्स the tragedy या Ferrex and Porrex, Ferrex and Porrex क्यों लिखा गया? क्योंकि दोस्तों जो फेरेक्स एंड पोरेक्स हैं ये दोनों भाई भाई हैं और एक्चुअली में इन्हीं के मर्डर की बात होती है एक तो इस मतलब ट्रेजेडी में, और इसको नॉर्टन और सैकविल में लिखा था और 1561 में दोस्तों ये पब्लिश हुई थी ये आपकी ट्रेजेडी, और ये एक रिवेंज ट्रेजेडी के रूप में देखा जाता है दोस्तों। He found it brick and left it marble. दोस्तों ये जो कमेंट है he find it brick and left it marble, दोस्तों सैमुअल जॉनसन ने ये ड्राइडन के लिए कमेंट किया है, जॉन ड्राइडन के लिए ये कमेंट किया था कि he find it brick and left it marble. Samuel Johnson ने ये ड्राइडन के बारे में कहा था दोस्तों कि उन्होंने एक इसे ईंट के रूप में पाया और इसे संगमरमर की तरह चमका दिया। किसको? इंग्लिश को दोस्तों। अगला जो दोस्तों हमारा पॉइंट है, अगले पॉइंट पर हम बात कर लेते हैं, वो है the theatre of England were closed in 1649 to 1660। दोस्तों जब 49 से ये जो एक्चुअली में बैन हो गया था थिएटर दोस्तों, एक्चुअली में ये थिएटर क्लोज्ड क्यों हुआ, चलिए मैं बता देता हूं कि ये इसके जो है क्लोज होने का सबसे बड़ा एक रीजन ये था कि जो प्यूरिटन एज था, जैसे कि प्यूरिटन आप नाम ही सुनते हैं, प्यूरिटन जिसे हम कॉमनवेल्थ पीरियड कहते हैं दोस्तों, तो जो प्यूरिटन पीरियड था ना, तो एक्चुअली में उस दौरान जॉन मिल्टन जो आपके प्रोमिनेंट पोएट थे उस दौरान, तो इनका मानना था कि जो थिएटर है लोगों के अंदर इमोरलिटी, सेक्सुअलिटी, इन सारी भावनाओं को लेकर के आता है, इसीलिए दोस्तों उस समय जो है थिएटर्स को बंद कर दिया गया। लेकिन जब चार्ल्स द्वितीय 1660 में दोस्तों जब चार्ल्स द्वितीय इंग्लैंड के सिंहासन पर बैठे तो फिर उन्होंने दोबारा से रीओपन करवा दिया जो है थिएटर्स को दोस्तों। और दोस्तों ये अगला जो हमारा पॉइंट है वो है एमोरेटी सोनेट्स के ऊपर। 1595 में आई थी एमोरेटी सोनेट, ये फर्स्ट सोनेट सीक्वेंस है इंग्लिश का दोस्तों। क्या है ये? फर्स्ट सोनेट सीक्वेंस है इंग्लिश का, जो 1595 में दोस्तों पब्लिश्ड हुआ था एमोरेटी सोनेट के रूप में। दोस्तों हमने इतनी जो टर्म्स की बात तो कर ली, लेकिन मैं आपसे गुजारिश करता हूं क्योंकि मैं ज़्यादा ड्यूरेशन नहीं देना चाहता एक वीडियो को, इसीलिए कुछ और है मेरे पास मूवमेंट के बारे में कुछ जानकारी, कुछ क्वेश्चंस मैं अगले वीडियो में आपको देता हूं दोस्तों। तब तक के लिए नमस्कार, शुभरात्रि दोस्तों, और अच्छे से आप पढ़ें और सबसे बड़ी बात कमेंट करना, शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। आप अगर जैसे कि मैं तो कोई बेनिफिट नहीं लेता इनसे, बट हाँ एक मेरी गुजारिश है कि जब भी आप सेलेक्ट हों, जब भी आप सफल हों, तो आप मुझे एक बार बताएं, मुझे बहुत खुशी होगी। यही मेरी आप जो आप मदद करेंगे मेरी यही मदद है दोस्तों। अगर मुझे किसी भी मदद की आपसे ज़रूरत होगी, उम्मीद होगी, मैं आपसे ज़रूर कहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।